हे गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जेएनवी जवाहर नवोदय विद्यालय के पेपर के सॉल्यूशन की बात करेंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास नाइन्थ के पेपर को सॉल्व करेंगे। जो पेपर आपका कंडक्ट कराया गया है वो आपके एट फरवरी 2020 को कंडक्ट कराया गया है। इसके पेपर पैटर्न की बात करें तो आपके हंड्रेड क्वेश्चन कंसिस्ट किए गए थे। वन से लेकर फिफ्टीन तक के क्वेश्चन में आपके सेक्शन ए में Hindi से थे और सिक्सटीन टू थर्टी कह सकते हैं English से थे, जैसा कि मैंने 2019 के पेपर में बताया था आपको सॉल्व करके। और Mathematics से आपके थर्टी वन से लेकर सिक्सटी फाइव तक के क्वेश्चन कंसिस्ट किए गए थे और लास्ट वन आपके सिक्सटी सिक्स से लेके हंड्रेड तक के क्वेश्चन आपके साइंस से या कह सकते हैं General Science से पूछे गए थे। अगर इसके टाइमिंग की बात करें तो दो घंटे तीस मिनट का समय आपको दिया गया था। हंड्रेड क्वेश्चन से और इसके हंड्रेड मार्क्स के पेपर पूछे जाते हैं। यही आपके इसके इंस्ट्रक्शन में ये सब सारी चीज़ें आपकी बताई गई।
SUBSCRIBE कीजिए mindmaker guruji यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि मिल सके आपको लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। यह बिल्कुल फ्री है।
इसमें आपके पहले नंबर पे आता है आपका सेक्शन ए में आपके Hindi से क्वेश्चन है। इसमें पहला क्वेश्चन है स्वतंत्रता का विलोम, पहला ऑप्शन गुलाम, नेक्स्ट ऑप्शन परतंत्र, नेक्स्ट है आजाद और लास्ट है आपका अधीन। तो स्वतंत्रता का विलोम जो हो जाएगा परतंत्र हो जाएगा, तो option number B are correct. Next इसमें नीचे दिए गए शब्दों में से कौन सा शब्द अनेक आर्थिक शब्द है, मतलब एक आपके शब्द है जिसके अनेक अर्थ निकले उसकी बात की जा रही है। तो पहला है आपका घर, दूसरा है तन, तीसरा है साज और चौथा है कल। तो कल का मतलब होता है एक तो बीता हुआ कल की बात की जा रही है, एक कल का मतलब होता है कि मशीन या पुर्जे जो बोले जाते हैं, मशीन कल, कल पुर्जे, और एक कल का मतलब होता है आराम करना। तो ये आपके जो कल है शब्द जिसका डिफरेंट आपकी मीनिंग निकल रही है, तो option number D are correct for second question. Next इसमें आता है क्वेश्चन नंबर थ्री, नीचे दिए गए शब्दों में से कौन सा शब्द आँख का पर्यायवाची नहीं है? जी हाँ, नहीं है बोला जा रहा है। पहला है आपके नयन, दूसरा आपका चक्षु, तीसरा है आपके नयन और लास्ट है आपके मीन। तो मीन जो होता है मछली का बेसिकली पर्यायवाची होता है, तो लास्ट ऑप्शन इसमें आपके करेक्ट होने वाले हैं। नेक्स्ट है विचार शब्द में एक जोड़ने पे शब्द बनता है, विचारिक बनता है। इसका आपका जो सही तरीके से लिखा जाएगा विचारिक, ब पे ए के मात्रा, च पे आ की मात्रा, री क, छोटी ई की मात्रा, फिर क, विचारिक। Option number three are correct. देख लीजिए लिखने का जो स्टाइल है यही रहना चाहिए। नेक्स्ट है आपके फिफ्थ नंबर, ईमानदारी शब्द में संज्ञा कौन सा है? ये बेसिकली क्वेश्चन रिपीट किया गया है। तो ईमानदारी में आपके भाववाचक, उसकी ईमानदारी की बात की जा रही है, उसके भाव की बात की जा रही है, तो option number one are correct. Next इसमें आपके छठवां रोजी रोटी शब्द है। तो रोजी रोटी में देख रहे हैं कि एक ही तरीके का वर्ड है, रस ये भी स्टार्ट हो रहा है, इससे भी ये रस स्टार्ट हो रहा है, तो इसमें आपके शब्द युग्म होते हैं, तो option number C are correct. Next है फल शब्द का बहुवचन, तो फल को हम लोग फलो बोलते हैं, तो option number B are correct.
नेक्स्ट है आपका ढास बांधने का अर्थ है मतलब दिलासा देना है, कह सकते हैं तसल्ली देना, तो option number B are correct. Next है आपका नाइन नंबर में दूसरे ऑप्शन को नहीं पढ़ रहा हूँ, उसका रीजन ये है कि आपको कम समय में आपको अधिक से अधिक नॉलेज देना है, तो दिन में सारे ऑप्शन को छोड़ दे रहा हूँ। बट आपको अगर आप 2021-22 की तैयारी करें तो आपको पूरा अच्छे से रीड करना है। नेक्स्ट इसमें आपके नाइन नंबर आग लगने पर कुआं खोदने मुहावरे का अर्थ है पहला अवसरवादी होना, पाखंडी होना, पहले से सावधान न होना, समय देखकर तत्पर होना। तो कहने का मतलब आग लगेगा फिर कुआं खोदेंगे पानी निकालेंगे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, पहले से सावधान न होना इसका मतलब है। तो लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए आपको बेसिकली। जैसे एग्जाम आता है तब आप पढ़ाई करें तो ये सोच लीजिए कि आप अपने साथ खिलवाड़ ही करें एक तरीके से। नेक्स्ट इसमें आपके शुद्ध रूप छाटिए, इसमें आपके सही सूढ़ता का शुद्ध रूप बोलना है तो आपका लास्ट ऑप्शन दिख रहा सही सूढ़ता, तो last option are correct. Next इसमें आपके एक आपका पैसेज दिया गया कह सकते हैं, टेंथ तक के क्वेश्चन तो बेसिकली हो गए, बट इसमें आपका एक अनुच्छेद दिया गया, उसको पढ़कर आपको आंसर देना है। कुछ आपके प्रश्न दिए गए हैं, बेसिकली फाइव प्रश्न आपको दिए गए, अनुच्छेद लेखन कह सकते हैं, अनसीन पैसेज टाइप का English में आते हैं बेसिकली। तो हम लोग पढ़ते हैं पहले अनुच्छेद क्या दिया हुआ। साँझ होने लगी थी, धूप में सुनहरी परछाएं सिंदूरी साँझ की बाहों में समा गई। मैं इस साँझ को अपने तन की आंखों से देखता हूँ और मन की आंखों से उस दादी की छवि को जो मानस पटल पर उभर आई है। तन की आंखें सिर्फ आज देखती हैं, जबकि मन की आंखें तमाम बीते बीते हुए कल। मन की इसी आंखों ने मुझे अपनी दिवंगत दादी की याद दिला दी, जो बचपन में हमें सांझ के समय घर से बाहर जाने से रोकती थी, कहती थी संझा ब्रिया घर के बाहर नहीं जानो बेटा, दिया बत्ती के टाइम घर रहनो। तर्क देती थी कि गोधूमिल बेला में जब गायें भी अपने घर लौटती हैं अपने बछड़ों के पास, तो फिर तुम क्यों घर के बाहर जाते हो। वह कहती थी कि हम थोड़ी देर उनकी गोद में बैठकर घर लौटती गाँव गायों को देखते हैं, उनकी आँख बचाकर घर के बाहर भाग जाया करते थे। यह सिलसिला बचपन में ही चलता रहा। बचपन की दहलीज जीवन संघर्ष में यौवन उलझा और अब वार्धक्य में स्मृतियां के भंवर में घूम रहे हैं। इस संध्या बेला में सांझ खूब याद आती है। ऐसी जाने कितनी साँझें याद आई और बीत गई, लेकिन दादी की संध्या बिरिया बीतती नहीं। सोचता हूँ तो बार बार लगता है कि वह संध्या के समय घर के बाहर न जाने की मनुहार करते, जब गायों के गोधूमिल बेले में अपने अपने घर लौटने का उदाहरण देती थी, तो क्या यह उनकी समझ थी या उनका संस्कार था। तो ये बेसिकली अनुच्छेद आपको पढ़ना था और डीपली पढ़ने के बाद आपको आंसर को रिलेट करना था, कह सकते हैं। ऐसा नहीं कि इसी में से आपको आंसर खोज देना था। तो पहला है इसमें अनुच्छेद में संध्या को सिंदूरी इसलिए कहा गया है क्योंकि सांझ बहुत गहरे लाल रंग की होती है। कुछ बच्चे ये भी लगा कर आए होंगे। शाम के समय आकाश में लालिमा होती है, शाम को लोग जी भरकर मौज मस्ती करते हैं और लास्ट से सांझ के समय लोग लाल रंग का प्रयोग करते हैं। तो बेसिकली शाम के समय आकाश में जो होती है लालिमा होती है, आप देखते हैं कि सनसेट होता है, डूबता है तो option number B are correct. Next है आपका ट्वेल्व नंबर, इसमें बोला जा रहा है कि लेकिन दादी की संध्या बिरिया बीतती ही नहीं का अर्थ है दादी की जीवन में साँझ हमेशा रही, दादी की संध्या वाली बात कभी ख़त्म नहीं होती, दादी की साँझ वाली बात हमेशा याद रहती है, दादी की साँझ वाली बात का अर्थ आज समझ आया। तो दादी की साँझ वाली बात का अर्थ आज समझ में आया, option number D are correct. Next है इसमें आपकी मन की आंखों को पुल का पर्याय क्यों कहा गया है? वे अतीत और भविष्य को जोड़ती हैं, वह अतीत और भविष्य को डूबने से बचाती हैं, वे आजकल को ही देखती हैं, वे पुल की तरह देखती हैं। तो बेसिकली आपके अतीत और भविष्य को जोड़ने का काम करते हैं, जो पास्ट है और फ्यूचर है उसकी बात की जा रही है इसमें कि मन की आंखों से अगर देखेंगे तो आपका अतीत जो है वो आपका, अगर अतीत आपका कह सकते हैं कि ख़राब है तो आप भविष्य को अच्छा बना सकते हैं, उसमें जो भी आपने गलतियां की हैं उसको आप सुधार सकते हैं। तो option number one are correct. Next इसमें आपके फोर्टीन नंबर, इस अनुच्छेद में संध्या बेला का अर्थ है शाम का समय, उम्र का एक पड़ाव, सुखद समय और लास्ट आपका दुखद समय। बहुत सारे बच्चे मैक्सिमम कह सकते हैं एटी टू नाइन्टी परसेंट बच्चे पहला ऑप्शन लगा कर आए संध्या बेला मतलब शाम का समय, लेकिन इसमें आपको अनुच्छेद को को रिलेट करना था, एक दूसरे से आप रिलेट करके बताना था, तो एक उम्र का पड़ाव होता है, तो ऑप्शन नंबर बी आर बिल्कुल सही हंड्रेड परसेंट। नेक्स्ट इसमें आपके फिफ्टीन नंबर, बहुत सारे यूट्यूबर ने ऑप्शन नंबर वन को करेक्ट बोला है जो बिल्कुल गलत है। फिफ्टीन नंबर अनुच्छेद में लेखक ने ब्लैंक के बहाने दादी बचपन गोधूली से जुड़ी यादों को साझा किया है, तो आंखों से, बेसिकली यहाँ पे आंखों से ही देखने की बात की जा रही है, आंखों से उस दादी ने छवि को देखा, यहाँ पे देख सकते हैं आंखों, आंखों की बात हमेशा की जा रही है, तो ऑप्शन नंबर जो है आपका कह सकते हैं बी करेक्ट है इसमें। नेक्स्ट पार्ट आता है आपका सेक्शन सेकेंड English Grammar या English से कह सकते हैं आता है। बेसिकली मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप बीएचयू बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है, सेंट्रल हिंदू स्कूल में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए एक सुनहरा मौका है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए मेरा नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया है, उस पर कॉल या व्हाट्सएप करके अधिक जानकारी पा सकते हैं। Central Hindu school Banaras Varanasi UP India में पड़ता है, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें आपके सिक्सटीन नंबर एक आपका कह सकते हैं अप्रोप्रिएट पैसेज दिया गया है, सेंटेंस दिया गया है, उसमें कुछ आर्टिकल्स टाइप के कह सकते हैं, प्रीपोजिशन टाइप के वर्ड दिए हैं, उसमें आपको फिल करना है। तो हम लोग पहले पैसेज को पढ़ते हैं, फिर बोला जा रहा है कि मैन, फिर ब्लैंक दिया है, इसमें पहला option which, when, while, who. तो मैन हु, हु का मतलब होता है आपका कि जो, मैन हु जो इज बिलीव, मैन आदमी जो बिलीव करते हैं, तो इसका सही अर्थ बन रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होने वाला है। Man who is believe to have enveloped from apes. फिर इसमें आपका ब्लैंक दिया है तो यहाँ पे कौन सा आपका लगेगा कह सकते हैं ऑक्सिलरी से हेल्पिंग वर्ब, तो यहाँ पे इज का यूज होगा क्योंकि कि वहाँ पे आपका सिंगुलर है। तो curious mixture of varieties motives, he is not only the subject, यहाँ पे दी फिल होगा, यहाँ पे आपका is fill होगा और यहाँ पे आपका who fill होगा और लास्ट वन में आपका नीड्स टू फिल होगा। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी करेक्ट होने वाला है, यहाँ पे आपका सी करेक्ट होने वाला है, यहाँ पे आपका बी करेक्ट होने वाला है और लास्ट वन में भी आपका सी करेक्ट होने वाला है। Subject of need to also there. Next इसमें आपके twenty number convert into passive voice, we must face the new situation with a creative mind. इसमें आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना था तो मैंने यहाँ से उठा लिया। न्यू सिचुएशन मस्ट बी हो जाएगा, बी लग जाता है और वर्ब का हमेशा थर्ड फॉर्म यूज होता है पैसिव वॉइस में। फेस्ड बाय अस, we अस में with a creative mind. Option number C are correct. Next इसमें आपका twenty one give a word most similar in the meaning of word exhorting. इसका मतलब होता है एक्सॉर्ट का मतलब होता है आपका उपदेश देना, आईएनजी फॉर्म है मतलब कंटिन्यूअस काम चल रहा है, उपदेश देने का काम चल रहा है, तो इसका जो आपका सिनोनिम्स हो जाएगा कह सकते हैं अग्रुइंग, तो arguing option number one are correct. इसका मतलब होता है सपोर्ट करना और डिमांड करना, मांग करना, और लास्ट वन है आपका क्लेरिफाइंग करना, जो बिल्कुल आपका मैच नहीं कर रहा है आपका एक्सॉर्टिंग से, तो कह सकते हो ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट होने वाला है। ऐसे ही आप बता सकते हैं, बहुत ही सिंपल आया था। नेक्स्ट है opposite meaning of the word seek. Six का अपोजिट मीनिंग बताना है, कह सकते हैं कि एंटोनिम्स बताना है, तो इसका मतलब होता है आपका कोशिश करना या प्रयत्न करना होता है सिक का मतलब, तो इसका जस्ट उल्टा हो जाएगा अवॉइड करना, तो option number B are correct. बहुत सारे आपकी यूट्यूब पे आपके पेपर ने सॉल्व किया है, पेपर को सॉल्व किया है बहुत सारे टीचर ने, जो बिल्कुल गलत किया है। ऐसे कैसे बच्चों के साथ खिलवाड़ कर सकते हैं, I don't know, पता नहीं क्या क्या सब चीज़ें डाल दे रहे हैं, गलत सही उल्टा सीधा कुछ भी डाल दे रहे हैं, बच्चे परेशान हो जा रहे हैं। कमेंट मेरे पे वीडियो पे आ रही कि सर आप ये पेपर का सॉल्यूशन दीजिए, तो मैंने आपको बना के दे दिया है, इसको आप मैच करा लीजिएगा, लगभग आपके आंसर की मैच करेंगे। नेक्स्ट इसमें आपके ट्वेंटी थ्री, इसमें बोला जा रहा है कि आई फिर ब्लैंक के we should accept the offer. पहला बोला जा रहा है think, will think, should think और वुड थिंक। तो I think यहाँ पे पहला ऑप्शन करेक्ट है, I think we should accept the offer. Next है neither he nor his servant, neither he nor his servant, ये आपका बेसिकली सिंगुलर होगा, तो यहाँ पे हैज लेफ्ट लगेगा। बहुत सारे ने have left लगा कर आया था जो बिल्कुल गलत है, option number C are correct. इसमें my sister is more stronger than I, तो आपका then के साथ हमेशा मोर का यूज होता है, तो यहाँ पे more stronger, option number one are correct. Next इसमें आपका ट्वेंटी सिक्स की बात की जा रही है, वन who eat everything.
वह जो सब कुछ खाता हो। पहला ऑप्शन है इसमें आपके ओमिपोटेंट्स, इसका मतलब होता है सर्वशक्तिशाली। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका इनसॉल्वेंट, इनसॉल्वेंट का मतलब होता है आपका दिवालिया होना या मतलब कह सकते हैं बहुत ज़्यादा लॉस हो गया है। सी ऑप्शन इरेसिस्टेबल, इसका मतलब होता है अप्रतिरोध है। और लास्ट ऑप्शन है आपके ओमनीवोरस, इसका मतलब होता है सर्वभक्षी, जो सब कुछ खाता हो, हु ईट एवरीथिंग। तो option number D are correct for question number 26। Next इसमें आपको 27 select the alternative who best expression for same sentence in indirect speech, direct indirect speech और एक्टिव पैसिव ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे। He said comma inverted comma can you sing question marks, फिर बोला जा रहा I said no, तो इसका मतलब हो गया कि आपका he said, फिर यहाँ का आई दिया तो ये मी हो जाएगा और आपका इन्वर्टेड कॉमा को हटा के इफ लगाते हैं तो ऑप्शन नंबर आपका पहला और आपका तीसरा ऐसे ही कट हो गया। He said me if I could sing and I said no, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट होने वाला है। बहुत सारे बच्चों ने ये लगा करा जो बिल्कुल सही है। एक पैसेज दिया गया केयरफुली रीड करने के लिए बोल रहा है और कुछ आंसर देने के लिए बोल रहा है। तो इसमें ऑप्शन नंबर 28 की बात करें तो इसमें बोला जा रहा है कि the favourite sport of Aryans was, favourite sport Aryans का क्या था, तो यहाँ पे लिखा जा रहा है कि रेसिंग करते थे चैरियोट्स की, यह बेसिकली हॉर्स कह सकते हैं रेसिंग होता था, बेसिकली ये रोमन में होते थे। तो ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट होने वाला है, चैरियोट रेस। नेक्स्ट इसमें आपका 29 की बात कीजिए, for a long time the chief god of Aryans was, chief god long time के लिए अगर बात की जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं long time for chief god was Indra, Indra. तो ऑप्शन नंबर आपका जो है सी करेक्ट होने वाला है। और लास्ट आपको ऑप्शन इसमें बचता है 30, who help the Aryans in hunting, कौन उनका हेल्प करता था हंटिंग के लिए, पहला है लॉयंस, दूसरा है डॉग्स और तीसरा है बियर्स और लास्ट है देयर गॉड्स। तो जो आर्यन की हेल्प करते थे हंटिंग के लिए, शिकार करने के लिए, उनके भगवान खुद होते थे, देयर गॉड्स, ऐसा उनका बिलीफ रहता था कि भगवान मेरी हेल्प कर रहे हैं। और उसके बाद हंटिंग वंटिंग के करने के बाद वो सिंगिंग डांसिंग और ये सब ओपन एयर में ये सब करते थे, हॉर्स राइडिंग करने के बाद, रेसिंग करने के बाद। तो कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। ये हो गया आपके 30 तक के English के क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया होगा वीडियो। नेक्स्ट सेक्शन आपके फोर्थ सेक्शन है General Science, सामान्य विज्ञान से कह सकते हैं 66 से लेकर 100 तक के क्वेश्चन है। बेसिकली कह सकते हैं कि आपके 25 क्वेश्चन कंसिस्ट किए गए हैं इसमें। मैं बताना चाहूँगा कि पार्ट 2 में आपके Mathematics के सॉल्यूशन को मैं डिटेल में करके बताऊँगा, इसलिए मैंने Mathematics के सेक्शन को छोड़ दिया है। आइए देखते हैं 66। इसमें बोला जा रहा है कि लैक्टोबैसिलस इज एन, लैक्टोबैसिलस क्या है, तो आप जानते हैं कि लैक्टोबैसिलस जो है एक बैक्टीरिया है, जीवाणु है। तो पहला आपका ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट इसमें बोला जा रहा है 66, जो आपके Hindi मीडियम के बेसिकली बच्चे हैं वो इसको रिफर कर सकते हैं।
इसमें बोला जा रहा है कि आपका बीज बोने में उपयोग होती है, तो बीज बोने में आपके सीड ड्रिलिंग का यूज होता है, तो हम लोग सीड ड्रिलिंग का यूज करते हैं बीज को सोविंग करने के लिए। इसमें आते हैं आपके 66, इसमें बोला जा रहा है कि influenza is caused in human being, मानव में इन्फ्लुएंजा रोग किसके कारण से उत्पन्न होता है, तो इन्फ्लुएंजा आपके एक वायरस होता है जिसके कारण से आपके ये इन्फ्लुएंजा रोग होता है। तो option number B are correct, विषाणु। नेक्स्ट इसमें आपके 69 smallpox vaccine was discovered by, छोटी माता के लिए वैक्सीन की खोज किसने की, तो एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया, तो option number C are correct कह सकते हैं। नेक्स्ट इसमें आपके 70 नंबर, इसमें बोला जा रहा है which one of the following is a thermosetting plastic. Thermosetting plastic की बात की जा रही है तो बैकेलाइट जो है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। नेक्स्ट इसमें आपके 71 which one of the following react vigorously with cold water, मतलब अति तीव्र अभिक्रिया ठंडे जल से कौन करता है, तो सोडियम करता है, जिसका आपका सिंबल होता है N A. N A water के साथ जो होता है बहुत ही तेजी से रिएक्शन करता है। नेक्स्ट इसमें आपके 72, इसमें बोला जा रहा है which property of copper is used for making electric wire. Electric wire मतलब विद्युत तार बनाने में कॉपर की किस गुण का यूज किया, यूज किया जाता है, तो कह सकते हैं कि आपका गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी रहेगा, तभी हम लोग इलेक्ट्रिक वायर को बनाते हैं। नेक्स्ट इसमें आपके 73 which of the following is not a constituents of petroleum. Petroleum का कौन सा आपका कंस्टिट्यूएंट्स नहीं है। पहला ऑप्शन इसमें आपका पैराफिन वैक्स, नेक्स्ट आपका लुब्रिकेटिंग ऑयल, नेक्स्ट आपकी कोक और लास्ट आपके पेट्रोल। तो मैं बताना चाहूँगा कि कोक जो है आपका कंस्टिट्यूएंट्स ऑफ पेट्रोलियम नहीं है, इसमें 98% तक आपके कार्बन पाए जाते हैं। और इसकी बात करें तो in the absence of air, वायु की अनुपस्थिति में कह सकते हैं, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में इसको कोल को जब हॉट किया जाता है तो आपका कोक मिलता है, जिसमें आपके 98% तक कार्बन रहते हैं, परसेंट ऑफ कार्बन 98%। नेक्स्ट इसमें आपके 74 which one of the following is not a natural resources. इसमें बोला जा रहा है कि प्राकृतिक संसाधन नहीं है, तो रेयॉन जो है आपका प्राकृतिक संसाधन नहीं है, ये मैन मेड होता है। बोला गया वाटर, सॉइल, मिनरल्स, तो पहले ही आपका सिंपल सा लॉजिक है कि रेयॉन जो है आपका नेचुरल रिसोर्सेस नहीं है। नेक्स्ट इसमें आपका 75 the black thick liquid with unpleasant smell is known as coal tar. कह सकते हैं कि कोलतार जो होता है उसका अनप्लेजेंट स्मेल होता है, जो बेसिकली रोड कंस्ट्रक्शन में यूज किया जाता है। आपने देखा होगा ब्लैक, ब्लैक लिक्विड होता है। नेक्स्ट इसमें आपके 76 species is found exclusively in a specific habitat. इसमें बोला जा रहा है कि स्पीसीज एकमात्र रूप में एक अविशिष्टकृत पर्यावास में पाई जाती है, तो इसको एंडेमिक बोलते हैं। कह सकते हैं स्पेसिफिक रीजन में पाई जाती है कि स्थानीय होता है कि इसी स्थान पे ये स्पीसीज या, या आपकी पक्षी पाई जाएगी, तो उसको बोलते हैं एंडेमिक।
Option number one are correct. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन फ्रेम किया गया था, कह सकते हैं मिलता जुलता क्वेश्चन है इससे पहले वाले ईयर से। 77 है, इसमें आपका the environmental impact of clearing large patches of forest for cultivation of crop is known as soil erosion बोलते हैं इसको, मृदा अपरदन बोलते हैं। बड़े भूखंडों को खेती करने के लिए साफ करने का पर्यावरण में निम्नलिखित प्रभाव पड़ता है, तो उसका मृदा अपरदन हो जाता है। मिट्टी जो होती है ऊपर वाली उपजाऊ मिट्टी वो कट जाती है, बेसिकली कह सकते हैं इस प्रोसेस में सॉइल इरोजन्स में। नेक्स्ट इसमें आपका 78 इसमें बोला जा रहा है the leaves are green due to chlorophyll. आप जानते हैं कि पर्ण हरित के कारण पत्तियों का जो रंग होता है वो हरा होता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट इसमें आपके 79 which one of the following is found in cells of plants animal as well as bacteria. Bacteria plants और एनिमल में क्या क्या फाउंड होता है सेल्स ऑफ प्लांट में, तो आपके न्यूक्लियस होते हैं, केंद्रक होते हैं, तीनों में होते हैं। नेक्स्ट इसमें आपके 80 हेन इज, मतलब हेन क्या है, तो हेन में जो होता है आपका फर्टिलाइजेशन कह सकते हैं, आंतरिक निषेचन होता है, तो अंडरगोस इंटरनल फर्टिलाइजेशन या कह सकते हैं फर्टिलिटी, जो भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट इसमें आपके 81 in amoeba reproduction takes place. Amoeba में जो होता है आपके बाइनरी फ्यूजन होते हैं, द्विविभाजन होते हैं। अमीबा में जनन जो होती है प्रोसेस वो आपकी होती है बाइनरी फिशंस के थ्रू। तो option number D are correct. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन एनसीईआरटी के बुक में डीपली में आप पढ़ेंगे तो बहुत सारे क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी से ही दिए गए हैं, जो बहुत सारे बच्चे आप क्रैक कर सकते हैं सेंटेंस एग्जाम को, अगर उनका साइंस पे पकड़ काफ़ी अच्छा है तो। नेक्स्ट इसमें आपके 82 इनसफिशिएंट प्रोडक्शन ऑफ फिर ब्लैंक दिया in the tadpoles lead to their incomplete developments. तो आपके थायरॉक्सिन जो होते हैं उनकी वजह से आपकी इनकम्प्लीट डेवलपमेंट हो पाता है, कह सकते हैं। जो थायरॉक्सिन आपका हार्मोन्स होता है वह आयोडीन में पाया जाता है, आयोडीन की कमी से थायरॉक्सिन आपके कम हो जाते हैं तो उसके कारण इनकम्प्लीट डेवलपमेंट हो पाता है टेडपोल्स का, कह सकते हो। तो option number one are correct. ये बहुत ही रिक्वायरमेंट है हार्मोन्स जो आपका थायरॉक्सिन है। नेक्स्ट इसमें आपके 83 at the onset of puberty फिर ब्लैंक दिया है इज रिलीज्ड बाय टेस्ट। इसमें बोला जा रहा है कि यौवन अवस्था में वृषणों से क्या उत्सर्जित होता है, तो आपको बताना चाहूँगा कि जो आपकी अगर मेल की बात की जाती है तो आपके टेस्ट की बात की जा रही है तो इसमें टेस्टोस्टेरोन निकलता है। अगर फीमेल की बात की जा रही है तो ओवरी की बात की जाएगी तो उसमें एस्ट्रोजन निकलता है। बेसिकली इस ये आपकी स्पर्म के रूप में निकलते हैं। तो टेस्टोस्टेरोन आपके बेसिकली मसल्स बिल्डिंग के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल होते हैं, कह सकते हैं। तो option number C are correct. अगर फीमेल की बात की जाती तो एस्ट्रोजन, इसको याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है, कह सकते हैं। The age of adolescence chapter में दिया हुआ है एनसीईआरटी में, इसको डीपली पढ़ सकते हैं आप। नेक्स्ट इसमें आपके 84 Gas filled balloons move up because, gas में जब बैलून में आपकी गैस फिल की जाती है तो उसमें क्या होता है, तो अपवर्ड फोर्स आपका लगता है ऊपर की तरफ, क्योंकि कि ग्रेविटेशनल फोर्स आपके कम लगते हैं, तो कह सकते हैं कि upward force on the balloon is more than gravitational force, ऊपर की ओर लगने वाला बल गुरुत्वाकर्षण बल से अधिक होता है, इसी के कारण बैलून जो होती है आपके ऊपर उड़ जाती है। तो option number C are correct. Next इसमें आपके 85 इसमें बोला जा रहा है कि two thermocols balls hit close to each other move away because of gravitational pull के कारण होती है, ग्रेविटी के कारण होती है, गुरुत्वाकर्षण के कारण एक दूसरे से दूर चली जाती है। तो option number C are correct. 86 की बात की जा रही है wearing of cartilage in the body friction, friction आपके इंक्रीज करते हैं अगर आपकी वेयरिंग होगी, शरीर में उपस्थिति का समाप्त होना, मतलब कह सकते हैं कार्टिलेज का मतलब होता है कि चबाने वाली हड्डी का आपका बेसिकली आपका घिस रहा है तो उसमें आपके फ्रिक्शन जो होंगे इंक्रीज होंगे। तो option number one are correct. Next इसमें आपके 87 the handle of cricket bat is usually rough, cricket bat जो होता है रफली आपका खुदरा बनाया जाता है, उसका रीजन रहता है कि उसमें आपके फ्रिक्शन जो इंक्रीज करे तो जो ग्रिपिंग होगी वह बहुत ही अच्छी होगी, तो आप अच्छे से शॉट लगा सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों के साथ शेयर भी कर दीजिए, उनको भी बता दीजिए कि आंसर की जो है आपके आ चुके हैं जे एन वी के। नेक्स्ट इसमें आपके 88 if we increase the vibration in an object time period will be decrease. कह सकते हैं आपका जो होता है अगर वाइब्रेशन हम लोग इंक्रीज करते हैं, फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करते हैं तो टाइम पीरियड जो होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है, तो इंक्रीज इन इन्वर्स प्रोपोर्शन। तो option number B are correct होने वाला है। इसमें बहुत ही आपके ऑप्शन जो है ऐसे इधर उधर दिए हुए हैं कि बेसिकली बच्चे कंफ्यूज हो जाएँ, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आप जानते हैं एफ बराबर वन बाई टी होता है, फ्रीक्वेंसी जो होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है टाइम पीरियड के। नेक्स्ट अल्ट्रासोनिक क्या कह सकते हैं, अल्ट्रासाउंड की फ्रीक्वेंसी जो होती है आपकी ट्वेंटी किलो हर्ट्ज होती है या उससे ऊपर होती है, तो कह सकते हैं कि आपकी ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है कि हर्ट्ज में दिया हुआ है तो ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से ऊपर होती है। और हम लोगों की जो ऑडिबल साउंड होती है वो बेसिकली होती है ट्वेंटी से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज के बीच हम लोग सुन सकते हैं। नेक्स्ट इसमें आपके नाइन्टी नंबर इसमें दिया जा रहा है कि iron is painted to, iron पे पेंट क्यों किया जाता है, क्योंकि उसको कोरोजन से बचाया जा सके, कह सकते हैं जंग लगने से बचाया जा सके। तो option number C are correct, save it from corrosions, corrosion से उसको बचाया जा सके। नेक्स्ट इसमें आपके 91 इसमें बोला जा रहा है कि ब्लैंक दिया है और the following is not good conductor of electricity, good conductor of electricity नहीं हो सकते। पहला आपके tap water, next vegetable oil, next आपके विनेगर और लास्ट आपके लेमन जूस। तो लेमन जूस में बेसिकली जो होती है इलेक्ट्रिसिटी फ्लो पास नहीं करती है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट होने वाला है, नींबू का रस। नेक्स्ट इसमें आपके 92 अर्थक्वेक कैन कॉज, भूकंप के कारण क्या क्या आ सकता है, एक तो फ्लड आ सकता है, बाढ़ आ सकता है, सुनामी आएगा तो बाढ़ तो आएगा ही, और लैंडस्लाइड करेगा मतलब भू भूस्खलन हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होने वाला है, सुनामी, फ्लड्स और लैंडस्लाइड्स, मतलब लैंडस्लाइड का मतलब पहाड़ों का ऊपर नीचे गिरना, भूस्खलन होना कह सकते हैं।
नेक्स्ट इसमें आपके 93 और अर्थक्वेक को जो होता है सिस्मोग्राफ से नापते हैं, इसकी आपके रिक्टर स्केल पे इसको नापते हैं। बेसिकली अगर आपके 6.5 से ऊपर जाता है तो उसको डिस्ट्रक्टिव टाइप में मानते हैं, तो इसको भी ध्यान रखिएगा कि भूकंप को सिस्मोग्राफ से नापते हैं और इसको रिक्टर पैमाने पे नापते हैं। नेक्स्ट है इसमें आपके 93, when you rub the back of a plastic pen in our head and bring it near a small piece of paper it attract paper due to. जी हाँ, आपके इलेक्ट्रॉन के कारण से होते हैं, चार्जेस के कारण से होते हैं, तो कह सकते हैं कि वैद्युत बल इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के कारण होते हैं कि आप जैसे यही पेन है तो अगर इसको मैं बाल पे रब करके यहाँ पे कागज़ के टुकड़े को ऐसे ऐसे कराऊँ तो वो बेसिकली अट्रैक्ट करेंगे, तो इसमें रबिंग के कारण जो होती है तो कह सकते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है। नेक्स्ट इसमें आपके 94, if the object is 5 centimetre away from the plane mirror, एक आपका शीशा जो है बेसिकली घर में रखा गया है जिसमें हम लोग बाल वगैरह झाड़ते हैं, वह प्लेन मिरर की तरह होता है। The image form by it and object will be, जो इमेज आपका फॉर्म होगा अगर आप पास खड़े हैं तो शीशे के पीछे वाला जो इमेज होगा वह भी बेसिकली पास ही होगा, अगर आप दूर खड़े हैं तो दूर ही होगा इमेज। तो कह सकते हैं अगर यह 5 होगा तो यह भी आपका 5 ही होगा। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट। बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन था लेकिन सिंपल था कि आप चेहरा जो देखते हैं मिरर में, अगर आप जितने दूर पे खड़े रहेंगे उसी डिस्टेंस के हिसाब से आपका जो अंदर बन रहा है इमेज वह भी सेम डिस्टेंस पे बनेगा। Option number B are correct. Next इसमें आपका 95, a ray of light can be reflected blank time by two plane mirror placed parallel and facing each other. इसमें बोला जा रहा है कि जो प्लेन मिरर है, दो प्लेन मिरर रखा गया जो पैरेलल है, पैरेलल का मतलब समानांतर रेखा में है कह सकते हैं। तो पैरेलल की बात की जा रही है तो वहाँ थीटा की वैल्यू जो हो जाएगी जीरो हो जाएगी, और फॉर्मूला होता है नंबर ऑफ कह सकते हैं रिफ्लेक्शन निकालने का जो होता है एन बराबर थ्री सिक्सटी अपॉन में थीटा माइनस वन होता है। तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू जीरो हो गई तो और जो आपके नंबर ऑफ लाइट रिफ्लेक्ट करेगी वो आपकी इनफाइनाइट हो जाएगी, अनंत हो जाएगी। तो option number D are correct. थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन था बट आपने पढ़ा होगा तो इजीली आप डिकोड कर सकते हैं। बेसिकली पेपर का टाइमिंग बहुत ही ज़्यादा पढ़ने वाला है क्योंकि क्वेश्चन बहुत ही सिंपल दिख रहे हैं। कुछ बच्चे कहेंगे कि सर आप ये क्या बोल रहे हैं, जी हाँ, अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की होगी तो क्वेश्चन आपको बहुत ही ईजी समझ में आएंगे। CHS entrance exam से अगर कंपेयर करें तो इसमें क्वेश्चन बेसिकली सिंपल थे। CHS entrance exam में बेसिकली थोड़े से इससे अच्छे क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। नेक्स्ट इसमें आपके 96, planet Venus is also known as, planet जो होता है आपका इसको अर्थ सिस्टर भी बोला जाता है, जो आपका बेसिकली होता है मॉर्निंग स्टार कह सकते हैं। आपका शुक्र ग्रह को मॉर्निंग स्टार बोलते हैं, प्रभात तारा भी बोलते हैं, तो इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट इसमें आपका 97, Star is 15 year away from the earth, the light emitted by it today will be seen after कितने ईयर बाद। तो जानते हैं कि जो लाइट का आपका स्पीड होता है थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर पर सेकेंड होता है, तो वहाँ आप डिवाइड करेंगे तो बेसिकली आंसर फाइव आने वाला है। Option number one are correct. Next इसमें इसमें आपके 98 tree plantation month of July August every year is known as, इसको आपका वन महोत्सव बोलते हैं। बेसिकली एक जुलाई से सात जुलाई के बीच 2020 में आपके वन महोत्सव होंगे कह सकते हैं। अगर एक लाइट ईयर की बात करें ऊपर वाले क्वेश्चन में तो 9.46 इंटू टेन की पावर 15 मीटर होता है, इसको भी ध्यान में रखिए आप। और अगर फॉरेस्ट कंजर्वेशन डे की बात करें तो आपके ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को होंगे आपके इंडिया में। और वाइल्ड लाइफ मंथ की बात करें तो यह आपके थ्री मार्च को होंगे। अगर वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन की बात करें तो फोर्थ दिसंबर को आपका वर्ल्ड कंजर्वेशन डे होता है जो पूरे विश्व में मनाया जाता है। नेक्स्ट इसमें आपके मैं बेसिकली रीजन दे के आपको बता दे रहा हूँ कि कैसे कैसे क्या रीजन है, इसलिए आंसर सही है। बहुत सारे यूट्यूबर ने आपका केवल टिक मार दिया है, जो आप समझ लीजिए कि उन्होंने क्या किया है। नेक्स्ट इसमें आपके 99 ब्लैंक दिया is responsible for acid rain, अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी कौन से गैसेस होते हैं? पहला कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा सल्फर डाइऑक्साइड, तीसरा है कार्बन मोनोऑक्साइड और लास्ट है आपके सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। तो जानते हैं कि सल्फर डाइऑक्साइड होता है जो एसिड रेन के लिए बेसिकली रिस्पॉन्सिबल होता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड भी बोल सकते हैं, और जो बेसिकली दोनों मिल के वाटर वेपर और एयर के साथ रिएक्ट करने के बाद वह आपके सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड का रूप ले लेते हैं, जो आपके एसिड रेन के कॉजेज होते हैं। Acid rain basically sulphuric acid और नाइट्रिक एसिड को ही बोला जाता है। तो option number B are correct. अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी और आपके कितने आंसर करेक्ट हुए हैं और कौन सा मैंने आपके सॉल्यूशन जो सॉल्व किया है वो आपका गलत है, उसका भी आप रीजन दे सकते हैं। गलतियां हो सकती हैं मेरे से भी। नेक्स्ट है और लास्ट है इसमें आपके hundred number, which of the following group contain all synthetic substances. निम्नलिखित समूह में से केवल संश्लेषित पदार्थ है। सिंथेटिक का मतलब मैनमेड है जो मनुष्य के द्वारा बनाए गए। पॉलीविनाइल क्लोराइड, पॉलीथीन और बैकेलाइट जो होते हैं आपके मैनमेड होते हैं, कह सकते हैं सिंथेटिक सब्सटेंस होते हैं। Option number C are correct. उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा और साथ ही साथ आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने मित्रों के साथ शेयर भी कर दीजिए। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस तरीके की वीडियो के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हैं। और मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप मेरी Offline Classes ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके अधिक जानकारी पा सकते हैं। धन्यवाद मित्रों, जय हिंद, जय भारत।